गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों लास्ट क्लास में हमने ये डोमेस्टिक animals पढ़े थे। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे wild animals. अब wild animals कौन कौन से होते हैं? Wild animals वो होते हैं जो हमारे हमें नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है। जैसे कि शेर है या चीता है या राइनोसोरस है। ये animals जंगल में ज़्यादा पाए जाते हैं और या फिर चिड़ियाघर में आपने ज़ू में देखे होंगे ये animals, शेर वगैरह। वैसे मैंने तो शेर कभी देखा नहीं, आपने देखा हो तो बताना कमेंट करके। स्टार्ट करते हैं। ये कौन सा wild animal है? ये है गोरिल्ला। गोरिल्ला को hindi में गोरिल्ला ही कहते हैं, ठीक है। ये है टाइगर। टाइगर को hindi में कहते हैं चीता। यह है चिंपैंजी। चिंपैंजी को hindi में कहते हैं चिंपैंजी। ये है चीता, इसको hindi में भी चीता ही कहते हैं। यह है राइनोसेरोस। राइनोसोरस भी बोल सकते हैं, राइनोसेरोस भी बोल सकते हैं। इसको hindi में कहते हैं गैंडा। यह है जिराफ। जिराफ को hindi में जिराफ ही कहते हैं, ठीक है। यह है एलिफेंट। एलिफेंट को hindi में क्या कहते हैं? हाथी। ये कौन सा जानवर है हमारे पास? ये है फॉक्स। फॉक्स फॉक्स को hindi में कहते हैं लोमड़ी। बहुत चालाक होती है ये लोमड़ी। ये क्या है? ये है हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस बोल सकते हैं, हिप्पोपोटामस बोल सकते हैं। इसको hindi में कहते हैं जल हस्ती। जल हस्ती और दरियाई घोड़ा भी कहते हैं इसको hindi में। इसको hindi में कहते हैं वो, ये है वुल्फ। इसको hindi में कहते हैं भेड़िया। क्या कहते हैं इसको? भेड़िया। यह है बैर। बैर को hindi में कहते हैं भालू। ये कौन सा जानवर है हमारे पास? ये है पांडा। पांडा को hindi में क्या कहते हैं? पांडा को hindi में पांडा ही कहते हैं, ठीक है। यह है डियर। डियर को hindi में कहते हैं हिरण। यह है ज़ेबरा। ज़ेबरा को hindi में ज़ेबरा ही कहते हैं, ठीक है। यह है लायन। लायन को hindi में कहते हैं शेर। यह है लियोपार्ड। लियोपार्ड लियोपार्ड को hindi में कहते हैं तेंदुआ। क्या कहते हैं? तेंदुआ। ये लियोपार्ड, लायन, चीता, टाइगर, ये सब अलग अलग ब्रीड्स हैं एक ही जैसे चीज़ों की, ठीक है। ये कंग इसे कहते हैं कंगारू। कंगारू कह सकते हैं, कैंगरू कह सकते हैं, तो इसको hindi में भी कंगारू ही कहते हैं, ठीक है। ये है मंकी। मंकी को hindi में क्या कहते हैं? मंकी को hindi में कहते हैं बंदर। ये किसकी ब्रीड ब्रीड का है? ये बंदर है, ये बंदर है गोरिल्ला, ये चिंपैंजी है, ये भी बंदर ही है, है ना। और चीता, टाइगर, चीता, लायन, लियोपार्ड, ये भी एक जैसे हैं। और पांडा और बैर ये एक जैसे हैं, है ना। फॉक्स और वुल्फ ये एक जैसे से हैं, है ना। ये लेकिन अलग अलग होते हैं, वैसे ये दिखते एक जैसे हैं, ठीक है।
और ठीक है, आज की क्लास में इतना ही पढ़ेंगे। Wild animals आज हमने कवर कर लिए हैं और आपने इनमें से कितने wild animals को देखा है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको डोमेस्टिक animals देखने हैं, सीखने हैं, तो पिछली क्लास में मैंने सारे डोमेस्टिक animals कवर किए हैं, वो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो जाकर आप देख सकते हो। और अगर आपको ए बी सी डी, छोटा बड़ा, काउंटिंग, ये सब बेसिक से सीखना है तो सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और मैंने पी डी एफ्स भी बनाए हुए हैं काफ़ी सारे, और इस पूरी बुक का भी मैंने पी डी एफ बनाया हुआ है। इस बुक का प्राइस टू हंड्रेड रुपीज़ है वैसे तो, लेकिन अगर आप मेरे लिंक पे जाकर इसको परचेज़ करेंगे तो पी डी एफ आपको टेन रुपीज़ में मिल जाएगी। तो चेकआउट ज़रूर करना और एक बार चेक ज़रूर करना, आपको लेनी हो या लेनी ना लेनी हो आपके ऊपर है। आप वीडियो भी देख सकते हैं, वीडियोस तो सारी फ्री में होती हैं, तो यूट्यूब पे आकर आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे। तो ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही। लाइक कर देना, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना आज का वीडियो कैसा लगा, और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ठीक है, बाय बाय। नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे बर्ड्स के नेम। ठीक है, कौन कौन से बर्ड्स होते हैं, काफ़ी सारे बर्ड्स के नेम कवर करेंगे, सीखेंगे। और ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में बर्ड्स के नाम सीखेंगे।
Like, share and subscribe to Aadil Sir Foundation.